जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। वरिष्ठ पत्रकार Vinod Dua अब हमारे बीच में नहीं रहे। उनकी पत्रकारिता ऐसी थी कि हर कोई पत्रकार जगत में उनको याद ही करेगा। उनकी पत्रकारिता कई लोगों को पसंद थी तो शायद उतने ही लोगों को नापसंद भी थी, लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि वो एक वरिष्ठ पत्रकार थे। हर एक इंसान शायद उनकी जो विचारधारा थी उससे एग्री नहीं करता, इसीलिए उनकी मृत्यु के उपरांत कई सारी बातें हैं जो कि निकलकर सामने ऐसी आ रही हैं जो कि Vinod Dua जी को, मुझे ऐसा लगता है कि उनके चाहने वालों को सही नहीं लगेगा उनके बारे में सुनने के लिए। लेकिन ये वही बातें हैं जो कभी शायद Vinod Dua जी ने वरिष्ठ नेता Atal Bihari Vajpayee जी के लिए भी कही थी और इसीलिए शायद उन्हीं बातों को लोग अब उनके लिए भी दोहरा रहे हैं। पत्रकार Vinod Dua का शनिवार 4 दिसंबर 2021 को निधन हो गया। उनकी पुत्री कॉमेडियन मल्लिका दुआ ने इंस्टाग्राम के माध्यम से जानकारी देते हुए उन्हें एक असाधारण पिता बताया। Vinod Dua को दूरदर्शन पर एक फूड शो से पहचान मिली थी। वो कई वामपंथी पोर्टलों के माध्यम से अक्सर मोदी सरकार पर निशाना साधते रहते थे। अब उनके निधन के बाद लोग उनका एक पुराना Video शेयर कर रहे हैं जो उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee के निधन के बाद बनाया था। जिस Video की बात यहाँ की जा रही है उसे वामपंथी मीडिया संस्थान द वायर के यूट्यूब चैनल पर जनगण मन की बात नामक शो के दो सौ नवासीवें एपिसोड के रूप में 16 अगस्त 2018 को अपलोड किया गया था। इस दौरान उन्होंने तिरानवे वर्षीय पूर्व भाजपा अध्यक्ष Atal Bihari Vajpayee के देहांत पर टिप्पणी करते हुए कहा था कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा दिखावा होता है, पाखंड होता है, जो दिवंगत हो जाए अर्थात इस दुनिया में ना रहे उसको अचानक से महापुरुष बना दिया जाता है। इस Video में Vinod Dua कहते हुए नजर आते हैं कि इस तरह की श्रद्धांजलियां दी जाती हैं उसे इस तरह से समझा जा सकता है कि किसी के देहांत के बाद पॉलिटिकली करेक्ट रूप से उनकी प्रशंसा करनी चाहिए। हमारे एक बुजुर्ग दोस्त थे सरदार खुशवंत सिंह, निन्यानवे साल की उम्र में उनका निधन हुआ था। मुझे और उन्हें दोनों को स्कॉच का बहुत शौक था। एक बार मेरे साथ समय बिताते हुए उन्होंने कहा था कि किसी के निधन के बाद जिस तरह का दिखावा, मतलब ऑबिचुअरी, मृत्यु के बाद जो चीज़ें छपती हैं, इसके बाद हमारे यहाँ होता है वैसा और कहीं भी नहीं होता। इस Video में Vinod Dua ने कहा था कि किसी के निधन के बाद उसके आखिरी दस्तावेज आ, ऐसा होना चाहिए जिसमें उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दोनों। उन्होंने इसे ही सच्ची श्रद्धांजलि करार दिया था। उन्होंने कहा था इस गोले पर उनकी भूमिका पूरी होने के बाद उसका अच्छा विश्लेषण होना चाहिए। इस दौरान उन्होंने कंधार विमान हाईजैक कांड की बात करते हुए कहा था और साथ ही साथ बाबरी ढांचे के दौरान जो ज़मीन समतल करने वाला भाषण था Atal Bihari Vajpayee का, उसका आरोप लगाते हुए कहा था कि इसका मतलब साफ था। इसको लेकर शिवानंद द्विवेदी जी ने भी ये ट्वीट कर, ये Video जो था पूरा ट्वीट किया है जिसमें कि उन्होंने लिखा था कि व्यक्ति का व्यवहारिक विश्लेषण करना चाहिए। Vinod Dua ने इस Video में आगे कहा था कि Atal Bihari Vajpayee पर आरोप लगता रहा है कि इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने एक कबूलनामा या माफीनामा दिया था कि ग्वालियर में स्वतंत्रता सेनानियों की बैठक में इनका कोई भी किरदार नहीं था। इसी तरह इनके प्रधानमंत्री काल में भी पोखरण टू हुआ, जिसके बारे में कहा जाता है कि पार्टी के कट्टरपंथी नेताओं के दबाव में ऐसा किया गया था, लेकिन इसके बाद पाकिस्तान ने भी ऐसा कर दिया और उसके परमाणु परीक्षण को वैधता मिल गई। तत्कालीन केंद्रीय गृह मंत्री लालकृष्ण आडवाणी ने इसे कश्मीर से जोड़कर कहा कि हमारे साथ अब ज़्यादा मजबूत है।
Vinod Dua इतने ही पर ही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने 2002 में गोधरा कांड, जिसमें कि करीब उनसठ हिंदुओं की मृत्यु हुई थी, उसको याद करते हुए कहा था कि इसके बाद जो हुआ तब प्रधानमंत्री रहे वाजपेयी ने कड़ा निर्णय लेकर तत्कालीन गुजरात मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को हटाने की उम्मीद थी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने कहा था कि वाजपेयी का ताल्लुक हिंदुत्व से था और पहचान इसी से बनी थी और आरएसएस की शाखाओं में वे जाते थे। महात्मा गांधी की धर्मनिरपेक्षता के खिलाफ आवाज़ उठाई, लेकिन वो दक्षिणपंथी के उदारवादी नेता थे। फिर पहले पीएम जवाहरलाल नेहरू द्वारा उनकी तारीफ की बात भी करी। बताते चले कि Vinod Dua की पत्नी का पहले ही निधन हो चुका है। बेटी मल्लिका दुआ ने लिखा कि अब उनके माता पिता स्वर्ग में साथ साथ घूमेंगे, भोजन पकाएंगे और गायन का आनंद लेंगे। उन्होंने बताया कि रविवार पाँच दिसंबर को दोपहर बारह बजे Vinod Dua का अंतिम संस्कार लोधी क्रिमेटोरियम में किया जाएगा। कुछ दिनों पहले भी Vinod Dua की मृत्यु की अफवाह उड़ी थी, लेकिन मल्लिका ने इसे नकार दिया था। वो कई दिनों से अस्पताल में भर्ती थी। ये बातें लगातार मीडिया में सामने आ ही रही थी। अब Vinod Dua जी का जो ये Video बार बार शेयर किया जा रहा है, इस Video के माध्यम से कई लोग उनकी ही बात को यहाँ पर ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि भैया देखिए ये लोग कितनी अच्छी बातें ये कहते थे, तो इनके ऊपर भी वैसी ही बातों का अमल होना चाहिए। आपका क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके जरूर बताइएगा। मेरे इस Video में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।